बिसमिल्ला रभान रहीम असलाम लेकूं रब्ब जिद्नी इल्मा दौा है कि आल्ला पाक हमारे इलम में इजाफा फिर्माए डियर एस्पिरेंट्स आज हम अपना एक नियो टॉपिक बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है कॉंटिटेटिव टेक्नीक्स का जिसमें प्राब्लम आफ नंबर गिवन होता है आगे चलके हम देखेंगे अक्सर जो एक्जैम है एफपी एसी के या जो बाकी पॉब्लिक सर्वेस के मिशन्स है या नैशनल टेस्टिंग सर्वेस है न्टियस उनमें इस तरह के टेस्ट में म आपकी हर एक ट्रेक पे एकसराइज नहीं होती तो सारे के सारे हम इंशाले ट्रेक कवर करेंगे तो हावर्ड अकैडमी की तरफ से एक दफ़ा फिर मैं आपको बाकी भी जितने हमारे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनके साथ साथ जो वीवर हैं उनको मैं वेलकम कहता हू कि हम ऑनलाइन CSS की और Federal Public Service Commission या बाकी जितने commissions हैं या NTS है उनकी ऑनलाइन तयारी करवाते हैं और आप भी पूरे कोर्स को कोई भी कोर्स है उसको regular complete कोर्स को अक्सेस कर सकते हैं हमारी website जिसका address है www.howardacademy.com और WhatsApp नमबर गिवन है 33570-6226 तो लेसन की तरफ चलते हैं हमारे आज की जो topic है और हम कुछ question इसके करेंगे question की पहले statement को गहर से पढ़ते हैं if one third of one fourth of a number is fifteen यानिके one third of one fourth यानिके one fourth जो है इसका one third जो है वो किस के बराबर आता है fifteen के then three tenth यानिके three tenth of that number जो हमें product हसल होती है उसका three tenth जो है is हमने इन option में से देखना है कि कौन सा option आता है question को दुबारा एक दफा से देख लें कि one third of one fourth of a number is fifteen then three tenth of that number is हमने यहां से मालूम करना है कि कौन सा है इसको solve कर लेते हैं one third one third किसका है off one fourth यानिके one fourth तो हमने पहले number कौन सा assume किया कि हमारे पास कोई भी number given है वो है x तो यह number उसका जो है x का equal आ जाता है 15 के सब्सक्राइब तो हमने इसको solve करना है x के लिए तो one third and one fourth जो है दोनों यहां पर multiply हो जाएंगे one by three multiply four of x equal to fifteen अब one third जो है इनको three और four को multiply करेंगे one by twelve of x is equal to fifteen अब 12 जो है यहां पर divide हो रहा है दूसरी साइड पर जाके multiply हो जाएगा तो x is equal to 180 तो यह हमारे पास x number given जो है 180 है और हमने आगे चलके देखना है कि यह जो number हमें हासिल हुआ इनके 15 multiply यहां पर जाके 12 इदर और इदर 12 आप करेंगे तो यह 12 और 12 कट जाएंगे और 15 multiply 12 आजाएंगे 180 के बराबर अब हमने 3 by 10 आफ इस number का मालूम करना है 180 का तो यह हमारे पास आजाएगा 54 तो हमारे पास option कौन कौन से given थे a b c d और d हमारा option ठीक बनता है तो एक दफा आप फिर भी question की statement को पढ़ सकते हैं और यहां पर इसका solution भी ध्यान से देख सकते हैं next हमारा question है इसको read करें इसमें भी same एक puzzle दिया गया है three times एक तो question की statement को आपने ध्यान से पढ़ना है ताके आप इसको understand अच्छे तरीके से कर सकें three times the first of three consecutive odds three times the first of three consecutive first three consecutive हमने पहले मालूम करने तो हम पता होने चाहिए हम assume कर लेते हैं कोई भी हमारे पास odd number given है x उसको assume कर लेते हैं अब इस से next जो भी odd आएगा उसमें x में हमें plus two add करना पड़ेगा तो हम यह कह सकते हैं पहला हमारे पास odd number given यह है दूसरा यह है और तीसरा हमारे पास कौन सा है x plus four यानि कि हर एक नंबर छोड़ के बाद अगला next जो आता है वो हमारे पास odd आ जाएगा तो हम यह कहते हैं हमारे पास तीन consecutive odd numbers आ गए x दूसरा आ गया x plus two तीसरा आ गया x plus four अब question की statement को दुबार पड़ें three times the first three consecutive यह तो आ गया अब three times किस चीज़ का of the first one यानि कि three times of the first half यह जो first है यानि कि of the first यानि कि first का जो है 3x यह हो जाएगा three times of the first यह हमारे पास first odd number था दूसरा यह है तीसरा यह है अब यह कहते है integer is more than कितना है more than the twice of the third third कौन सा हमारे पास x plus two यह इसका twice क्या होगा हमारे पास two into x plus four तो यह उससे कितना है बड़ा है तीन अदद बड़ा है तो आपने x को मालूम करना है तो यह हमारे पास statement जो given है आपने इसको गोर से पढ़ना है कि हमारे पास three consecutive पहले number आपने build करने उसके बाल जो पहला consecutive है जो पहला odd number है उसका three times यानि कि three into पहला वाला odd number जो के x है तो यह हमने मालूम कर लिया वो कहता है कि यह कितने गुना ज्यादा है double of the last integer last यानि कि third one integer हमारे पास कहता x plus 4 इसका double करें 2 into x plus 4 यह हमारे पास third number पे आ रहा था यहाँ पे अब यह जो है तीन उससे और भी मतलब उसमें मजीद add करने पड़ेंगे तब जाके हमें product हासिल होती है तो इसको मजीद हम solve कैसे कर सकते हैं तो let हमारे पास integer कौन कौन से आए यहाँ पर मैं कहता हूँ x into x plus 2 into x plus 4 यह हमारे पास integers आ गए फिर हम क्या कहते हैं then first जो है into 3 into x यह equal कि इसके 2 into third वाला integer का double x plus 4 का और plus उसमें आ जाएगा 3 तो हम इसको जब solve करें 3 x is equal to 2 x plus 8 plus 3 इसको मजीद solve करें 3 x is equal to 8 और 3 ग्यारा टू एक्स प्लस एलेवन ठीक है तो हमारे पास इसको मजीद solve कर लें यह 3 x है माइनस टू एक्स टू एक्स टू एक्स 3 x में से 2 x गया तो x is equal to 11 हमारे पास 11 आ गया तो third integer हमने कैसे मालूम करना हमारे पास था x third integer हमने कौन सा assume की होवा था x प्लस 4 और अब हमारे पास x की value मालूम होगी जो के 11 है और उसमें 4 add कर देंगे तो यह आ जाएगा 15 हम देख लेते हैं कि हमारे पास option क्या क्या थे और उसमें कौन सा option हमारा ठीक बनता है यह option है हमारे पास 9 11 13 और 15 तो इसका मतलब है कि हमारा option नमबर डी ठीक है इसके बाद है मारा तीसरे नमबर पर question the difference between two digit number थोड़ा सा typical है आपने इसको ज़्यान से हमने मालूम एक difference वाला है the difference between two digits two digits क्या होते है one zero भी हो सकता है one one भी हो सकता है one two भी हो सकता है कोई भी two digits यह हो सकता है and by the number obtained और जो हम number हासिल करते हैं by interchanging the position उनकी अगर position हम change कर दें of its digits तो फिर इसका sum जो हमें हासिल होता है वो 36 है what is the difference between the two digits of that number उन जो दो digits है हमारे पास उनका difference किसके बराबर आएगा तो अब जब मैं इसको करूँगा तो आपको easily समझ आ जाएगा इस question को हम कहते हैं let हमारे पास number जो दो given है वो x है और y है ठीक है तो condition यह थी कि जो एक digit का double digit है यानि कि 10x अगर कहें तो plus y यह इनका जो sum है अब इनका जो difference है अगर इनको interchange कर दिया जाए यह इस 10 को यानि कि आप minus करना है और अब आप क्या करेंगे y sorry x plus 10y यहां पे हमने 10 multiply किया था x के साथ double digit को यहां पे अब interchange कर देंगे इसकी position को तो 10y हम कर देते हैं अब यह किस के equal आ रहा था 36 अब हम इसको solve करें तो 10x plus y minus x minus 10 equal आ जाएगा 10y तो हमारे पास आ जाएगा यह plus का y है यह minus के 10y तो यह 10x plus का है यह minus का x है तो 10x में से 1x minus का जाएगा तो 9x plus के आ जाएगे और यहां पे minus के 9y आ जाएगे और हमारे पास product आ जागी 36 अब 9 इसमें से common निकालें तो x-y और 9 जो है 36 और 9 जो इदर multiply कार इदर जाके दूसरी साइड पर right साइड पर divide हो जागा तो x-y is equal to 36 divided by 9 is equal to 4 तो हम यह कह सकते हैं यहां पर बाकी हम solve कर लेते हैं कि x-y यानि कि 2 का जो difference is equal to 4 के तो हम देखते हैं कि हमारा option कौन कौन सा available था तो यह हमारे पास option है 3, 4 इसका मतलब है कि हमारे पास जो option बी था यह answer ठीक था तो इस तरह के मजीद भी हमारे और भी जो problem of numbers है इस पे lectures आएंगे और अगर आप हमारा complete course जोइन करना चाहते हैं तो website का number given है जिसमें आप lectures और आपको quizzes मिलेंगी जिससे आप तैयारी complete कर सकते हैं किसी भी test के लिए दोह में जाद रखी और मुझे जाद दीजे खुदा आफिस कि लिए ताफम जादरे खुदाए जाधी दीजे जादर्ण ओूद खुदा